हेलो दोस्तों, तो फिर से एक नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम लोग सीखेंगे ये बहुत ही फ्लफ़ी, Tasty और सॉफ्ट कपकेक्स बनाना। आप भी इस कपकेक को ज़रूर ट्राई करिएगा और आपको अगर रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल को। तो चलिए शुरू कर लेते हैं इसे बनाना। तो इसे बनाने के लिए एक कप प्रेमिक्स मैं ले रही हूँ। ये केक प्रेमिक्स है और केक प्रेमिक्स से ही हम लोग इसको बनाएंगे। केक प्रेमिक्स मैं Pillsbury का इस्तेमाल कर रही हूँ। Pillsbury का प्रेमिक्स के बारे में मैंने पहले भी जानकारी दी है अपने वीडियो में, तो पुरानी वीडियो मेरी जा कर के देख सकते हैं जिसमें Pillsbury से मैंने बतलाया है cake बनाना भी, तो स्पॉन्ज बनाना भी मैंने बतलाया अपने चैनल पर। और प्रेमिक्स में एक छोटी चम्मच मैं ऑरेंज का एसेंस डाल रही हूँ जिससे कि इसमें ऑरेंज का टेस्ट आ जाए। वैसे तो इसमें वैनिला ऐड किया हुआ है, लेकिन मैं ऑरेंज वाला बनाना चाह रही हूँ, तो साथ में इसे डाल देंगे तो टेस्ट और अच्छा लगने लगेगा। तो पानी डाल करके इसका बैटर तैयार करेंगे और बैटर हमें जिस कंसिस्टेंसी का बनाना है वो आप देखिए। एक मिनट हम लोग इसको धीरे धीरे पहले मिक्स कर लेंगे पानी डालने के बाद, और उसके बाद फिर चार मिनट थोड़ा तेज़ी तेज़ी से मिक्स कर रही हूँ ताकि हमारा कप केक बहुत ही फ्लफ़ी और सॉफ्ट बनके तैयार हो। तो पानी हमने मैंने जितना डाला है वो कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। एक छोटी चम्मच मैं इसमें तेल डाल रही हूँ और उसके बाद इसे फिर से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी रखनी है आपको और पानी बहुत ज़्यादा डाल के पतला नहीं कर देना है। ये देखिए आप देख सकते हैं। और हमारा ये बैटर तैयार है, तो इसे हम लोग कपकेक मोल्ड में अब डाल लेंगे। मोल्ड को मैंने ले लिया है, इसमें छः कपकेक्स बन जाएंगे और इसमें मैं पेपर वाला मोल्ड को रख रही हूँ और पेपर वाले मोल्ड को यहाँ हम लोग रख देंगे कुछ इस तरह से। तैयार कर लिया है मैंने मोल्ड को। अब इसमें बैटर को डालें और बैटर को जो आपको डालना है वो पूरा नहीं भरना है, आधा आधा भरें। तो मोल्ड को हमें आधा आधा भरना है क्योंकि फूल के ऊपर आएगा। और इस तरह से सारे मोल्ड में हम लोग आधा आधा बैटर डाल दे रहे हैं। ये हो चुका है, तो इसे आप देख सकते हैं मैंने छः पूरा जो हम मैंने मोल्ड में डाल लिया आधा आधा करके। और उसके बाद इसे हम लोग 20 से 25 मिनट 180 डिग्री सेल्सियस पे बेक करेंगे। 180 डिग्री सेल्सियस पे 20 से 25 मिनट के अंदर ही आपका केक बेक हो जाएगा। 20 मिनट के पहले भी हो सकता है, इसलिए एक बार चेक ज़रूर कर लें। ठंडा हो चुका है दोस्तों और हमारा तैयार है। बहुत ही फ्लफ़ी, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही Tasty लगता है खाने में ये कप केक।
तो आप इस कप cake को प्रेमिक्स की मदद से बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। मेरे चैनल पर मिलेगी आपको बहुत सारे केक्स, कप केक्स की recipe, साथ ही बहुत सारे प्रेमिक्स की जानकारी भी मैंने दी हुई है, चॉकलेट cake बनाने की भी recipe है। तो दोस्तों मेरे चैनल को ज़रूर विजिट करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर कर लीजिए और आप भी बनाइए ऐसे soft fluffy tasty cupcake. तो मिलेंगे हम लोग फिर से नई नई वीडियो और जानकारी के साथ। Thank you.